डेयरी पशुओं में सामान्य रोग लक्षण रोकथाम की व्यवस्था। तो आज का जो है कार्यक्रम हमारा कुछ बिंदुओं पे केंद्रित रहेगा, जिसमें सबसे पहला है स्वस्थ पशु की पहचान, पशु स्वस्थ का, पशु स्वास्थ्य का महत्व, विविध बीमारियाँ, जो इसमें मुख्यतः देखिए सबसे महत्वपूर्ण विषय होता है कि हम स्वस्थ पशु की पहचान कैसे करेंगे। स्वस्थ पशु की पहचान अगर हमें पता है, क्योंकि जो भी पशुपालन किसान करते हैं या भी कोई भी आ, करता है तो पशु अपने बीमारी के बारे में खुद कुछ कह नहीं सकता। तो उस चीज को हमें कैसे पता करना चाहिए? हम पहले नंबर स्वस्थ और अस्वस्थ में उसको विभेद कैसे करेंगे? देखिए, हमने कुछ पॉइंट्स यहाँ लिखे हैं जो, क्योंकि हमें उस आधार पे स्वस्थ पशु की पहचान करनी होती है। सामान्य दिखावट, यानी कि कैसा वो दूर से दिखता है। अगर आप के पास बहुत सारे पशु हैं, सौ, पचास, दस, बीस या दो चार भी हैं, जिसके करीब आप नहीं जा सकते, दूर से आप उसको देखेंगे, उसमें से स्वस्थ कौन सा है, कौन सा अस्वस्थ है, ठीक है। जो पशु अलर्ट होगा, जिसका जो, हाँ जी, पूर्ण है कि आप दूर से ही देख करके पशु के स्वास्थ्य के बारे में एक जानकारी ले सकते हैं। जैसे आप जो अनुभवी किसान होगा वो देख करके यहाँ पर पशु अगर उसकी त्वचा चमकदार है, आंखें ठीक हैं, ठीक से वो अलर्ट है, और सबसे बड़ी चीज है कोई पशु अगर दो चार पशुओं के बीच में है तो वो झुंड के साथ रहता है। अस्वस्थ होने का पहला लक्षण ये होता है कि सामान्य दिखावट में वो अलग थलग हो जाएगा। जैसे मान लीजिए कोई आपके घर में कोई इंसान ही अगर उसे कुछ दिक्कत रहती है, बुखार रहता है, तो वो उस सारे कार्यकलाप में भाग ठीक से नहीं ले पाता है। तो पहला चीज है कि आप उस एक पशु के स्वास्थ्य के बारे में जानकारी करने के लिए आप उसके अपीयरेंस, जिसे कहते हैं सामान्य दिखावट, उसके बारे में देखें। चलने का ढंग, चलने का ढंग यानी कि गेट, इंग्लिश में से गेट कहते हैं, या चलने किस तरह से पशु चल रहा है। मान लीजिए किसी पशु के पैर में दिक्कत है, किसी के कहीं और दिक्कत है, कमजोरी है, और कहीं कहीं सब कई कई जगहों पे अगर ज्यादा दिक्कत हो जाती है तो पशु उठ भी नहीं पाता। तो वो सीधे, जैसे हमारे पास कॉल सेंटर में बहुत सारे किसान कहते हैं, डॉक्टर साहब हमारा पशु दो दिन से बैठ गया है, तो वो बैठने से पहले उसके अंदर क्या दिक्कत हुई, चलने में भी दिक्कत हुई। ये बहुत सारे चीजों का अस्वस्थ होने का लक्षण है। अस्वस्थ होने में बड़ी बीमारी भी हो सकती है और छोटे मोटे कारण भी हो सकते हैं। छोटे मोटे कारण कैसे हो सकते हैं, जैसे खुर होता है पशुओं का, वो बहुत ही, एक तो जो कड़ा होता है उसके अंदर एक सॉफ्ट खुर होता है, यानी कि नरम। अगर उसमें किसी तरह की चोट लग जाए, किसी कंकड़ से चोट लग जाए, कोई निकीला चीज उसमें लग जाए, तो भी पशु ठीक से चल नहीं पाता है। तो अगर पशु चलता नहीं है तो उसके उत्पादन और प्रजनन में भी कार्य प्रभावित होता है। जैसे दूध उत्पादन में जो पशु है वो ठीक से अगर नहीं चल पाएँगे तो वो ठीक से चारा भी नहीं खा पाएँगे। जो पशु चरने के लिए जाते हैं वो कम दूरी जा पाएँगे और उनका ध्यान पूरे उस दर्द की तरफ, उस पैर के जो नुकसान वाले हिस्से की तरफ रहता है। तो आप ऐसे चलने के ढंग में देख करके कई कई पशुओं में ये जैसे चलने का ढंग, एक ब्लैक क्वार्टर लंगड़िया बुखार होता है, उसमें पशु लंगड़ा हो जाता है। तो जो ये सामान्य पहचान है उससे बड़ी बड़ी बीमारियाँ भी आप पहचान सकते हैं। हम थोड़ा ब्रीफ में इसको या संक्षिप्त में बता रहे हैं, बहुत सारी चीजें इससे जानी जा सकती हैं। इसको एक तरह से आप रेखांकित करने के लिए हम कह रहे हैं। आँखें, आँख से कैसे पता होगा? जैसे हम हमको कभी आँख, अगर किसी को बुखार हो तो उसकी आँखें कैसी हो जाती हैं? लाल हो जाती हैं। इसका मतलब है पशु अस्वस्थ है। अगर कोई पशु स्वस्थ है तो उसकी आँखें चमकीली होती हैं, उसके आँख में तेज होता है। कुछ बीमारियाँ ऐसी होती हैं जिसमें आँख के अंदर जो नसें होती हैं वो एक तरह से उभर करके सामने आ जाती है। अगर किसी पशु में खून की कमी है तो आँखें सफेद हो जाती हैं। अगर किसी पशु में लीवर की दिक्कत है, यानी कि यकृत जो की खून की सफाई करता है, तो आँखें पीली हो जाती हैं। तो इन सारी चीजों से हम पता कर सकते हैं कि हमारे पशु, हमारा जो पशु है स्वस्थ है कि अस्वस्थ है। अब आएगा भाई कान से कैसे पता करेंगे? अगर आप देखें एक स्वस्थ पशु का कान कैसे रहता है, हमेशा ऊपर की तरफ रहता है। अगर गाय और भैंस को देखें वो अलर्ट रहता है। अगर कोई आवाज आती है तो उसकी तरफ उसका ध्यान आकर्षित होता है, तो पशु उस आवाज की तरफ ध्यान देता है। अगर कोई पशु अस्वस्थ है तो कान उसका नीचे की तरफ लटकता रहेगा। हाँ, इसमें कुछ चीजें हम हाईलाइट करना ये चाहेंगे कि कुछ नस्लगत जो विशेषताएँ होती हैं, उस नस्ल की कान की बनावट अगर ऐसी है तो वो नीचे की तरफ रहते हैं। अब आई बात नाक और थूथन। नाक यानी नोस्टिल्स, थूथन यानी मजल। आप देखे होंगे जो स्वस्थ पशु है, जो आपके यहाँ बाड़े में या फिर पशु के जहाँ आपका शेड है वहाँ पे बंधा हुआ है, तो उसकी नाक कैसी रहती है? उसमें से कोई स्राव नहीं रहता है, लेकिन मॉइस्ट रहता है, उसमें हल्की हल्की ओस जैसी बूंदें होती हैं। तो पशु, स्वस्थ पशु का लक्षण क्या है? उसके नाक और थूथन को आप देखेंगे तो वो शुष्क नहीं होगा, कोई उसमें डिस्चार्ज नहीं होगा, मॉइस्ट रहेगा। अगर पशु के मुँह के बारे में हम देखें, मुँह, उसका मुँह की बनावट कैसी है, मुँह तो मुँह से भी बहुत सारी महत्वपूर्ण बीमारियों का पता चल जाता है। जैसे मुँह में अगर कोई नुकीला पदार्थ है या नुकीला कोई शार्प ऑब्जेक्ट है, अगर आप भूस या पुआल देते हो जो कि चुभने वाला है, तो मुँह में उसको एक वो जुगाली नहीं कर पाता है और उसमें कहीं-कहीं चुभ जाते हैं। तो मुँह के अगर आप उसका ठीक से परीक्षण करेंगे तो देखेंगे पशु स्वस्थ है कि नहीं है। और एक बहुत ही महत्वपूर्ण बीमारी है जिसमें मुँह पर या मुँह के अंदर छाले हो जाते हैं, जिसे मुँह पका खुर पका नाम की बीमारी कहते हैं। बाल या कोट, बाल या कोट या शरीर की त्वचा अगर हम देखें, हर पशु की चमकदार होती है, उसपे अच्छी संख्या में बाल होते हैं और उसकी कोट जो होती है चमकीली होती है। अगर कोई बाह्य परजीवी है तो जैसे बहुत सारे बाह्य परजीवी होते हैं, अभी आगे की आने वाली प्रेजेंटेशन में स्लाइड्स में आप देखेंगे जिसमें टिक्स होते हैं। टिक्स मतलब चीचड़ी या कहीं-कहीं हिंदी बोलने वाले किलनी भी कहते हैं। किलनी होते हैं, माइट होते हैं और जुएँ भी होते हैं। इस तरह की चीजें अगर पड़ जाने से तो उनका बाल नष्ट हो जाता है, बाल झड़ने लगता है और कोट खुरदुरा हो जाता है, उस पे तरह-तरह की पपड़ी जमा हो जाती है। सांस लेना, स्वस्थ पशु कैसे सांस लेता है? स्वस्थ पशु एक सामान्यतः अच्छी तरह सांस लेता है, उसमें कोई आवाज नहीं होती। कोई अगर देखिए कुछ पशु अगर बीमार हो जाते हैं, जैसे आप देखिए ये गला घोटू नाम की बीमारी जो सभी पशुओं में होती है, विशेषतया जहाँ पे भैंसों का पालन ज्यादा होता है वहाँ पर अगर गला घोटू नाम की बीमारी होती है तो एक विशेष तौर विशेष तरह की आवाज निकलने लगती है। तो पशु के सांस लेने से अगर जल्दी जल्दी सांस ले रहा है तो उसका मतलब ये भी होता है कि पशु रिस्पिरेटरी यानी कि श्वास में कोई इन्फेक्शन है, उसके फेफड़े में कोई इन्फेक्शन है, तो पशु अस्वस्थ है। नाड़ी, नाड़ी क्या होता है? जो अभी आप पूछेंगे कि पशुओं में नाड़ी कैसे हम दे सकते हैं, तो पूंछ पकड़ करके हम उसकी नाड़ी का भी ज्ञान कर सकते हैं और उसके जो हृदय के फंक्शन को भी देख सकते हैं। तो अगर कभी पशुओं की नाड़ी का पता करना हो विशेष तौर पे गाय और भैंस का, तो पूंछ में जाने वाली जो उसे नसें होती हैं उसको पकड़ करके हम नाड़ी फील कर सकते हैं। अब आई बात गोबर और मूत्र। देखिए गोबर और मूत्र ये बहुत सारी बीमारियों के लक्षण बताते हैं। स्वस्थ पशु का गोबर कैसा होता है?
उसमें कोई बदबू नहीं होता है। स्वस्थ पशु के गोबर की कंसिस्टेंसी यानी कि उसकी जो बनावट कैसी होती है वो एक विशेष तौर पे होती है, उसका रंग भी एक विशेष प्रकार का होता है। यदि गोबर में खून आ रहा है तो उसका रंग लाल हो जाता है, यदि पचा हुआ खून आता है तो वो ब्राउन कलर का हो जाता है। इसी तरह से मूत्र, सामान्य मूत्र हल्का पीला से लेकर के रंगहीन तक होता है। अगर मूत्र में कोई रंग आता है, विशेष तौर पे बबेसियोसिस नाम की एक बीमारी जो होती है जिसमें मूत्र का रंग कैसा हो जाता है, जैसा ब्राउन कलर का हो जाता है। यानी अगर आपको किसी चीज से उदाहरण देना हो तो पेप्सी या कोका कोला के कलर का हो जाता है या कॉफी कलर का हो जाता है। कॉफी वो कॉफी जिसमें दूध ना पड़ा हो उस रंग का हो जाता है। तो अगर पशु को पी लिया है तो वो पीला मूत्र होता है। तो इन सारी चीजों को देख करके हम पशु के स्वास्थ्य की पहचान कर सकते हैं। भूख न लगना और जुगाली न करना, ये सामान्यतः कोई भी पशु अगर थोड़ा बहुत अस्वस्थ होता है तो यही लक्षण दिखाता है। पहला काम क्या करेगा कि आप जितना डालते हैं चारा उतना नहीं करेगा, यानी ये लक्षण है, इससे संबंधित बहुत सारी बीमारियाँ हो सकती हैं, तो उस समय इलाज करने की आवश्यकता होती है। अगर कोई पशु भूख नहीं लगता है तो छोटी सी भी समस्या हो सकती है और बड़ी भी समस्या हो सकती है। तो भूख न लगना अस्वस्थ पशु का पहचान है। और कोई पशु जुगाली नहीं कर पाता है, क्या करेगा पशु, क्या करता है, पहले सारे चारा को, जितना चारा आपका नाक में होता है वो पेट के अंदर ले लेता है, उसके बाद आराम से बैठ करके जुगाली करता है। स्वस्थ पशु जुगाली करता है और उस चीज को चबा करके सलाइवा के साथ मिक्स करके पेट में फिर वापस करता है। तो स्वस्थ पशु जुगाली करता है। अगर कोई पशु देखें आप जुगाली नहीं कर रहा है तो इसका मतलब वो अस्वस्थ है। दूध, दूध की मात्रा, दूध का कलर, दूध की बनावट, ये बहुत सारी बीमारियों को दिखाता है। अगर स्वस्थ पशु है तो दूध की मात्रा भी ठीक रहेगी, दूध का रंग भी ठीक रहेगा और दूध जो है सही समय पे पशु देगा भी। अगर दूध में कमी आ रही है इसका मतलब पशु धीरे-धीरे आपका अस्वस्थ हो रहा है। इस, इसमें कई तरह की बीमारियाँ हो सकती हैं, जैसे कुछ पोषक तत्वों की कमी से लेकर के थनैला रोग जैसा भी हो सकता है। और सबसे महत्वपूर्ण चीज है शरीर का तापमान। शरीर का तापमान किन किन चीजों में बढ़ भी सकता है और बीमारियों में घट भी सकता है। जैसे हमारे शरीर का तापमान जब बढ़ता है तो हम क्या कहते हैं, हमें बुखार हो गया है, पशु को भी बुखार हो सकता है। और इस चीज का मापन करके हम एक तरह से निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि कौन से पशु में किस तरह की समस्या हो सकती है। कुछ पशुओं में जो शरीर का तापमान थोड़ा बढ़ता है, कुछ में बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, कुछ में सामान्य से कम हो जाता है। ये ऐसा क्यों होता है? क्यों कि पशु अस्वस्थ हो जाता है। और इन सारी चीजों को देख करके हमें फिर डॉक्टरी सलाह लेने की जरूरत पड़ती है। तो ये सारी चीजें जो पैरामीटर्स हैं, जो मुख्य तौर से पैमाने हैं, उसको देख करके आप पता चला सकते हैं कि पशु स्वस्थ है कि अस्वस्थ है। तो ये सामान्य लक्षण है, इसको आपको ऑब्जर्व करना रहता है। इसके अलावा भी जो पशु स्वास्थ्य की पहचान के लिए आगे बढ़ते हैं उसमें लेबोरेटरी डायग्नोसिस कहते हैं, या जिसको परीक्षण कहते हैं, चाहे आप उसको गोबर का करें, चाहे उसके रक्त का करें, तो इन सारी चीजों के लिए आपको डॉक्टरी सलाह लेनी पड़ती है। पशु स्वास्थ्य किन किन चीजों से प्रभावित होता है? पहला नंबर हमने लिखा पर्यावरण कारक जो है, ये क्यों कैसे होता है, पर्यावरण का क्या प्रभाव होता है। मान लीजिए अचानक गर्मी पड़ रही है या ठंड पड़ रही है तो पशु अस्वस्थ हो जाता है। क्यों? या तो ठंड लग सकती है, अभी ठंड का दिन है, हीट स्ट्रोक लग सकता है, तो पशु अस्वस्थ हो जाएगा, उसको उस कारक का भी प्रबंधन करना पड़ता है। मैनेजमेंटल, मैनेजमेंटल में बहुत सारी बीमारियां आती हैं जिसमें आपका न्यूट्रिशन से लेकर के आपके आवास का प्रबंधन और वेंटिलेशन, वहां पे आपके जो पशुशाला है उसमें किस तरह से आप करते हैं उसका प्रबंधन, वो बहुत सारी चीजें आती हैं। परजीवी, परजीवी में आंतरिक परजीवी और बाह्य परजीवी, दो तरह के परजीवी होते हैं, दोनों का नियंत्रण समय समय पे करना चाहिए। और बहुत सारी विभिन्न बीमारियां, ये के, क्या कहते हैं जिसमें हम इटियोलॉजिकल एजेंट यानी कारक जो होते हैं, बैक्टीरिया, वायरस, जीवाणु, विषाणु, फंगस या और कई सारी चीजें आती हैं। पोषक तत्वों की कमी से होने वाली बीमारियां, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिसमें जो ज्यादा दूध देने वाले पशु हैं उसमें मिल्क फीवर, कैल्शियम की कमी से बीमारी होती है और फास्फोरस की कमी से पाइका नाम की एक बीमारी होती है। ये इन दोनों बीमारियों को हम कैसे ठीक कर सकते हैं? अगर आप पशुपालक हैं तो सारे पशुओं को समय समय पे या प्रतिदिन मिनरल मिक्सचर अवश्य खिलाएँ। दुधारू पशु को लगभग 100 ग्राम और जो दूध नहीं देते हैं उसको छोटे पशु हैं तो 15 से 20 ग्राम या 40 ग्राम जो बड़े हैं उनको खिलाएँ। इससे दोनों तत्वों की पूर्ति होती है, कैल्शियम की भी और फास्फोरस की भी। मिनरल मिक्सचर में बहुत सारे और सूक्ष्म तत्व भी रहते हैं जो कि उतने ही महत्वपूर्ण हैं जितने कैल्शियम और फास्फोरस होते हैं, केवल इनकी मात्रा कम होती है, इस नाते इन्हें सूक्ष्म तत्व भी कहते हैं। तो सभी पशुपालकों से निवेदन है कि पशु को स्वस्थ रखने के लिए मिनरल मिक्सचर का सही सेवन कराएँ और इसको पशु आहार में मिला करके पशुओं को दें। उपापचयी बीमारियाँ, मेटाबॉलिक डिजीजेस, बहुत सारी बीमारियाँ ऐसी होती हैं जो कि किसी कारक से नहीं, शरीर के अंदर अपने आप उत्पन्न हो जाती हैं। जैसे सबसे महत्वपूर्ण है, अगर कैल्शियम की कमी बहुत दिन तक हुई तो वो डाउनर काउ हो जाती है, वो फिर कभी उठने में असमर्थ हो जाती है। ऐसे पशुओं को पहले से ही अगर हम कैल्शियम देते रहेंगे तो डाउनर काउ जैसी बात नहीं आएगी। एलडीए विस्थापित एबोमेजम, ये बीमारी कैसे होती है? जो ज़्यादा दूध देने वाले और भारी भरकम जैसे एचएफ नस्ल की बीमारी जो पशु होते हैं उसमें ये बीमारियाँ होती है। ये बीमारी में क्या होता है, जो पशु का दाहिना साइड रहता है वो एक तरह से फूल जाता है। उसमें क्या होता है कि जो पेट के चार हिस्से होते हैं उसका एक हिस्सा एक तरफ़ विस्थापित हो जाता है, जिसके कारण पशु में ये बीमारी होती है और पशु में, दुधारू पशुओं में दूध के उत्पादन में भी कमी आती है। र्यूमनिक एसिडोसिस, ये क्या होता है? जो र्यूमन होता है, पशुओं का बड़ा पेट होता है, उसका अगर जो पीएच यानी कि क्षारीय और अम्लीय जो उसका पीएच होता है उसमें डिस्टरबेंस हो जाने से पशु अस्वस्थ हो जाता है और उसका गोबर विशेष तौर पे दूसरे तरह से निकलने लगता है और वो पशु अस्वस्थ हो जाता है। लेमिनाइटिस की बीमारी क्या होती है? पशुओं के खुर के अंदर जो सेंसिटिव लेमिना होता है वो विभिन्न कारणों से उसमें दर्द होने लगता है, जिससे पशु चल नहीं पाता। कीटोसिस, कीटोसिस नाम की बीमारी बहुत सारे पशुओं में पाई जाती है। इस बीमारी का मुख्य लक्षण यह है कि जब आप किसी पशु के पास जाएँगे तो एक मीठी सी सुगंध आएगी, बदबू नहीं आएगी, उसके सांसों में मीठी मीठी खुशबू सी आएगी। ये कीटोसिस क्यों होती है? एनर्जी, यानी कि आप किसी पशु को अगर बहुत दिन तक उसको जो कार्बोहाइड्रेट है, यानी कि जैसे स्टार्च है, ये सारी चीज़ें अगर उसको कम मिलती हैं तो धीरे धीरे पशु के शरीर में कीटोसिस नाम की बीमारी होती है और पशु अस्वस्थ रहता है और ये प्राणघातक भी हो सकता है। फैटी लीवर फैटी लीवर से क्या होता है? लीवर के अंदर बहुत सारे जो है फैट ग्लोबुल्स डिपॉजिट हो जाते हैं। बहुत सारी बीमारियों में कुछ पशु आहार से जो विषैला पदार्थ रहता है उसके कारण भी बीमारियाँ होती हैं, जैसे साइनाइड पॉइजनिंग। अगर हम ज्वार की खेती करते हैं एज ए फॉडर, यानी कि हम उसको पशु आहार के लिए ज्वार की खेती करते हैं और छोटे पर उसे खिलाते हैं तो साइनाइड पॉइजनिंग हो जाती है और पशु की मृत्यु भी हो सकती है। इस नाते सही जो उसकी हार्वेस्टिंग की स्टेज होती है या चारा कटान की अवधि होती है उसको पालन करना चाहिए। माइकोटॉक्सिन, माइकोटॉक्सिन क्या होता है? बहुत अगर हम पशु आहार सही नहीं खिलाते हैं तो उन पशु आहारों में माइकोटॉक्सिन नामक विषैला पदार्थ होता है जो कि पशुओं के अंदर जहर फैला कर देता है और उसका लीवर या बहुत सारी ऑर्गन को डैमेज करता है। तो हम संक, जिसमें ऐसे फफूंद वाला पशु आहार नहीं खिलाना चाहिए। बोटुलिज्म, ये बीमारी विशेष तौर पे जो पशु चरने के लिए जाते हैं वो क्लॉस्ट्रीडियम बोटुलिज्म बोटुलिज्म में टॉक्सिन होने की वजह से ये बीमारी होती है। तो जो जैसे कुछ पशु जो मर जाते हैं उनकी हड्डियाँ या कुछ उनके अवशेष रहते हैं जिसमें क्लॉस्ट्रीडियम नाम का बैक्टीरिया ग्रोथ किया होता है, ऐसे पशुओं ऐसे ऐसे पशु आहार को खाने पर बोटुलिज्म नाम की बीमारी होती है और पशु की मृत्यु हो सकती है। और ये जो जहर पशु के दूध से भी इंसान को भी आ सकता है, तो और जिसकी सूक्ष्म मात्रा भी मनुष्यों के लिए प्राणघातक है, तो बोटुलिज्म नाम की बीमारी से भी पशु आहार में अगर है तो उसको बताना चाहिए। अब आते हैं मुँह पका खुर पका। ये बहुत ही महत्वपूर्ण एक बीमारी है जिसका आजकल पूरे देश में एक कार्यक्रम चल रहा है जो आपके किसान भाइयों के इधर भी चल रहा होगा, जिसे NADCP FMDCP programme कहते हैं। मुँह पका खुर पका जो रोग नियंत्रण है। तो इस ये रोग क्या होता है पहले इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा करेंगे। ये एक वायरस यानी विषाणु जनित रोग है। विषाणु जनित रोग यानी कि कैसे फैलेगा ये, देखिए दूषित जल से, वायु से, चारे के माध्यम से फैलता है। वायरस जो होता है किस किस माध्यम से फैलता है?
संपर्क में आने से, यानी कि अगर दो पशु करीब करीब में बंधे हैं तो एक पशु से दूसरे पशु को वो फैल सकता है। दूषित जल, यानी कि वायरस अगर पानी में है, विषाणु पानी में है, उससे भी फैल सकता है। और वायुमंडल में अगर पशु जैसे हम लोग भी सांस लेते हैं तो सांस से हमारे अंदर की वायु निकलती है और उस वायु में ये वायरस हवा के माध्यम से भी फैल सकता है। दूध उत्पादन व प्रजनन क्षमता व भार वाहक में कमी होती है। दूध उत्पादन, अगर मुँह पका खुरपका नाम की बीमारी हो जाए तो सारे पशुओं को ये प्रभावित करता है। उसमें कौन कौन से पशु आएँगे? इसमें जो जिनके खुर दो भागों में बटे होते हैं वो सारे पशु प्रभावित होते हैं। जिसमें क्या आएगा? गाय, भैंस, उसमें उसके बाद भेड़, बकरी, सुअर और जंगली जानवर बहुत सारे हैं, जिसमें से आपके हिरन और कई सारे जानवर ऐसे हैं जो भी प्रभावित हो सकते हैं। तो जंगली जानवर भी प्रभावित होते हैं और वो एक तरह से अपने पास इस विषाणु को संरक्षित रखते हैं और जो समय समय पे आउटब्रेक के लिए आता है। अब जो छोटे बछड़ा या बछड़ी होते हैं, छोटे कटड़ा या कटिया होते हैं, उसमें मुँह पका खुरपका नाम की बीमारी जानलेवा भी साबित हो सकती है। क्यों? क्योंकि बहुत तेज बुखार और हृदय में उसके जो वायरस मल्टीप्लाई होते हैं, जो नुकसान करते हैं, उसके वजह से पशु की मृत्यु तक हो जाती है। तो इसका बचाव ही करना ज़रूरी होता है। आप जानते होंगे सुअर, बहुत सारे पशुपालक सुअर पालन भी करते हैं, लेकिन अगर एक सुअर में एक वायरस जाता है तो उसके शरीर से तीन हज़ार गुना तक वायरस निकल के आ सकते हैं। तो सुअर एक एम्पलीफाइंग होस्ट है। तो जब कभी भी कैंपेन अगर चलता है एफएमडी का, मुँह पका खुर पका का, तो <clears throat> जो सुअर की निश्चित मात्रा है वैक्सीन की, उसे भी लगानी चाहिए। सारे पशुओं का टीकाकरण आवश्यक होता है। अब आपको इस स्लाइड के माध्यम से हम दिखा रहे हैं कि इसके जो छाले कहाँ होते हैं। मुख्यतः एफएमडी के जो छाले होते हैं दोनों खुर के बीच में होते हैं, जीभ पर होते हैं, जो मसूड़े होते हैं उस पे होते हैं, और जो डेंटल पैड यानी कि जहाँ पर दांत नहीं होता है वहाँ पे भी होता है, और थन पर भी पाए जाते हैं। बहुत सारे पशुपालक भाई जो थन पर एफएमडी के लक्षण होते हैं ये किससे मिल मिलते जुलते हो सकते हैं? जो काउपॉक्स है या जो माता होती है, छोटी माता जिसे कहते हैं, उससे मिलते जुलते लक्षण हो सकते हैं, काउपॉक्स से मिलते जुलते लक्षण हो सकते हैं। तो इस, इसको विभेद करना जरूरी है कि ये आपका एफएमडी का लक्षण है या काउपॉक्स का है। अब आते हैं, यदि किसी पशु को एफएमडी हो गया है तो क्या लक्षण आएंगे। पहला, जब तक ये खुर पर, जीभ पर या मसूड़ों पर, थन पर छाले नहीं है, उसके पहले क्या होगा? अगर वायरस पशु के शरीर में जाता है तो बुखार, तेज बुखार हो सकता है, 106, 105 डिग्री बुखार हो सकता है गाय भैंसों में या भेड़ बकरियों में। उसके बाद क्या होगा? पशु के नाक से, मुंह से लार निकलेगा या म्यूकस का स्राव होगा, दूध का उत्पादन कम हो जाएगा। अगर कोई पशु आप बैलगाड़ी में चलाते हैं या किसी को और कार्य में लेते हैं तो उसका काम करने की क्षमता बहुत कम हो जाती है। क्यों? क्योंकि एक तो वायरीमिया या विषाणु उसके शरीर में होगा जिससे बुखार होगा, दूसरे नंबर उसके पैर में छाले होंगे, तीसरे नंबर वो कुछ खा नहीं सकेगा क्योंकि उसके मुंह में छाले होते हैं। आप ये सारी चीजें उसके लक्षण हैं, आप तस्वीर को देख करके पहचान कर सकते हैं। देखिए, इस वायरस की कोई दवाई नहीं है कि जैसे आप जानते होंगे हम लोग क्या करते हैं कि कोई भी अगर बीमारी होती है तो उसमें बैक्टीरिया अगर है, मान लीजिए विषाणु है, तो उसकी कोई एंटीवायरस ज्यादातर बीमारियों में नहीं होती, अगर होती भी है तो बहुत महंगी होती है। एफएमडी के केस में इसकी कोई भी एंटीवायरस मेडिसिन नहीं है, तो केवल रोकथाम ही उपयोगी है। रोकथाम कैसे करें? एक तो देशव्यापी अभियान, पूरी सरकार जो स्टेट गवर्नमेंट है, कोऑपरेटिव्स है या केंद्र सरकार है, बहुत सारी सरकारें मिलकर के पूरे देश में दो बार बृहद टीकाकरण का आयोजन करती हैं। ये टीका कब लगाया जाता है? विशेष तौर पे ये टीका वर्ष में दो बार लगाया जाता है। किन किन महीनों में लगाया जाता है? ज्यादातर जिन प्रदेशों में ठंडी या गर्मी के दो मौसम होते हैं, तो आप एक याद रखने के लिए रख सकते हैं कि मौसम के ठंड के शुरुआत के पहले, गर्मी के शुरुआत के पहले, या फिर देश में दो मुख्य त्योहार हैं, उन त्योहारों को याद कर सकते हैं, जैसे दीपावली हो गया और होली हो गया। तो इन त्योहारों के आसपास टीकाकरण का अभियान पूरे देश में चलता है। कोई पशुपालक अगर हमें कैलेंडर नहीं याद कर सकते हैं तो हम कैसे याद करेंगे कि हमारे यहाँ टीका कब लगना चाहिए तो साल भर में दो बार लगना चाहिए, वो भी एक सितंबर, अक्टूबर या नवंबर तक या फिर फरवरी, मार्च, अप्रैल तक टीका लग जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि जो विषाणु होता है, जो एफएमडी का वायरस होता है, जब कभी भी तापमान में अधिक बढ़ोतरी होती है या तापमान में अधिक कमी होती है तो ये विशेष तौर पे एक्टिव हो जाता है, यानी कि सक्रिय हो जाता है और एक दूसरे पशुओं को प्रभावित करता है। दूसरी चीज है, ठंड से, गर्मी से पशु तनाव में रहता है, तब भी ज्यादा होने का चांस रहता है। और बार-बार ये हर साल ये टीका जरूरी है इस बीमारी से बचने के लिए। तो पशुपालक भाइयों से यही अनुरोध है कि अभी देखिए, अभी कुछ दिन बाद इसका फिर से जैसा एनएडीसीपी में प्रथम चरण चल रहा था, अभी दूसरा चरण फिर शुरू होगा। तो अभी इसमें क्या कर रहे हैं, सारे पशुओं का रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, सारे को एनाफ में या एनडीडीबी के पोर्टल में हम उसे सेव कर रहे हैं। तो क्या करेंगे इससे कि उन पशुओं को बार-बार टीका लगा करके कुछ ही सालों में इस बीमारी से पूरे देश को मुक्त करेंगे। तब फिर आगे आने वाले जो पांच या छह साल हैं उसमें हमें टीका लगाने की भी जरूरत नहीं है। तो किसान भाइयों से अनुरोध यही है कि अगर आप ये पांच साल सही से सारे पशुओं को टीका लगाते हैं तो आगे आने वाले वर्षों में फिर टीका करने की जरूरत हो सकता है ना पड़े, अगर ये बीमारी हिंदुस्तान से खत्म हो गई। अब पहला तो था टीकाकरण करें, जिसपे हमने विशेष तौर पे ज्यादा समय दिया और बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस समय पशु स्वास्थ्य विभाग और एनडीडीबी, बहुत सारे स्टेट गवर्नमेंट्स, सेंट्रल गवर्नमेंट्स इस पे रात दिन मेहनत कर रहे हैं कि किसी तरह से इस रोग पे टीकाकरण करके नियंत्रण किया जाए। तो अगर मान लीजिए किसी गांव में, आपके बगल के किसी गांव में ये बीमारी फैल गई, तो आप कैसे अपने पशुओं को बचाएंगे, या फिर आपके गांव में बीमारी फैल गई तो कैसे बचाएंगे? पहले नंबर की चीज, जैसा अभी आप, हमने बताया आपको कि ये बीमारी एक संक्रमित पशु से दूसरे पशु को विभिन्न माध्यमों से फैलती है। मान लीजिए आप चराने के लिए कोई पशु ले जाते हैं, तो जिस जिस रास्ते से वो पशु जाएगा वहां पे जो घास है, जो मिट्टी है, वो सारा संक्रमित हो जाएगा। अगर कोई स्वस्थ पशु जाएगा, आपका झोटा जाएगा, बुग्गी जाएगी, बैल जाएंगे या चराने के लिए पशु जाएंगे, तो वो संक्रमित हो जाएंगे। तो इस स्थिति में पशुओं को जब तक ये बीमारी नियंत्रण में नहीं आ जाती है, तब तक उन पशुओं से दूर रखने में ही आप बचाव है।
दूसरे नंबर की चीज, बहुत सारे जगहों पे ये समस्या आती है जब कहीं किसी जगह पे एफएमडी का आउटब्रेक होता है, यानी ये बीमारी फैल जाती है, तो क्या करते हैं पशुपालन विभाग या कोई और विभाग कहता है टीकाकरण कराओ। क्या टीकाकरण कराना चाहिए? हाँ हाँ, जरूर कराना चाहिए। पहले किस गांव का करना चाहिए? मान लीजिए एक गांव में ये बीमारी फैली हुई है तो उस गांव में पहले टीकाकरण नहीं करना चाहिए, उसके अगल बगल के गांवों में टीकाकरण करना चाहिए, घेरा बना करके, जिससे क्या हो कि वो विषाणु निकल करके उस घेरे से बाहर फिर स्वस्थ पशुओं में ना फैल पाए। उसके बाद में फिर उसके बाहर के गांव में या जरूरत पड़े तो फिर अंदर के गांव में करना चाहिए। मान लीजिए आपके पास दस पशु हैं, एक पशु को एफएमडी हो गया तो क्या दूसरे को टीका लगाना चाहिए? ये भी बहुत बड़ा सवाल है। तो इस समय में टीकाकरण नहीं करना चाहिए। अगर आप एफएमडी किसी गांव में फैल जा रही है तो इसकी सूचना शासन प्रशासन को देना चाहिए। क्यों? क्योंकि और सारे गांव को बचाव करने के लिए ये जरूरी होता है कि समय पे जानकारी हो, टीकाकरण हो और गांवों को भी बचाया जाए। अब आते हैं कृमि का नियंत्रण। कृमि यानी कि वर्म, ये भी एक महत्वपूर्ण विषय है। जैसा आप जानते होंगे पशुपालक भाई जब कभी भी खेत की कटाई होती है, बहुत सारे अनाज, गेहूं, चावल, धान जो भी है लेकर के आते हैं, अगर आप उसे खुले में छोड़ दें तो क्या होगा, तरह तरह के चूहे, कीड़े या कुछ ऐसे पदार्थ हैं, इंसेक्ट उसको खा जाएंगे। आप देखते होंगे घुन लग जाते हैं। उसी तरह से पशु जो है वो चारा बिना पकाए खाता है, तो उसमें जो अंडे होते हैं इन कृमियों के, वो मरते नहीं हैं, वो जीवित ही पशु के शरीर में पहुंचते हैं। तो कृमि का नियंत्रण समय समय पे जरूरी होता है। अगर आपका पशु बीमार नहीं है फिर भी कृमि का नियंत्रण करना चाहिए। इसके लिए क्या करना चाहिए, पशुओं को हर नियमित अंतराल पे कृमिनाशक दवाइयों का इस्तेमाल करना चाहिए। बहुत सारे कृमिनाशक बाजार में उपलब्ध हैं, आप उन्हें खिला सकते हैं, या फिर बहुत सारे आयुर्वेदिक प्रिपरेशन है उसे भी खिला सकते हैं, वो भी कृमिनाशक का काम करते हैं। अगर आप अपना ही ई गोपाल ऐप डाउनलोड करके उसमें देख सकते हैं। तो बहुत सारी प्रिपरेशन आप बना करके कृमियों पे नियंत्रण कर सकते हैं। कृमि कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, आप अगर देखा जाए तो शरीर के ज्यादातर हिस्सों
कौन सा ऐप सर एक बार फिर से बोल दीजिए।
हाँ बताएँ क्या जानकारी चाहते हैं?
सर कौन सा ऐप का जो नाम बताए एक बार फिर से बता दीजिए।
हाँ ये ई गोपाला ऐप है। आप सभी लोगों को जो मैसेज बॉक्स में है टाइप करके हमको मिल जाएगा। ये प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। और बहुत सारी उपयोगी जानकारी है उसमें। उसके बारे में हम और जानकारी बहुत सारी है, बहुत उपयोगी है। और इस समय ज़्यादा चर्चा नहीं कर पाएँगे हम, क्योंकि समय बहुत कम है। तो हम फिर आपके ई गोपाला ऐप है, आप डाउनलोड करें प्ले स्टोर से और उसमें उस जानकारी को देख सकते हैं। उसमें आप प्रिपरेशन या घरेलू आयुर्वेदिक मेडिसिन कैसे बना सकते हैं, पूरी विधि का जो है वीडियो है, बहुत अच्छा वीडियो है, बहुत उपयोगी है। आप उसे देखें और अपने पशुपालन में उसका दिन प्रतिदिन आने वाली जो समस्याओं के निदान के लिए, जैसे बुखार है, थनैला है, प्रोलैप्स है, रिपीट ब्रीडिंग है, सब के लिए है। तो ऐसे कम से कम 35 से 40 बीमारियों का है और न्यूट्रिशन से संबंधित, आहार प्रबंधन से संबंधित, हमारे जो डेयरी सोसाइटी से संबंधित सारी चीज़ें जानकारियाँ उसमें है। सभी एनडीडीबी से महत्वपूर्ण जानकारियाँ जो किसान को एंड्रॉयड मोबाइल से आसानी से उपलब्ध होगी, उसे आप ले सकते हैं। एक बार फिर से आ जाए हम, कृमि का नियंत्रण क्यों ज़रूरी है? कृमि बहुत तरह तरह का होता है। जैसे अभी हमने कुछ देर पहले बाह्य परजीवी का थोड़ा हल्का सा डिस्कशन किया, वैसे आंतरिक परजीवी कृमि के रूप में होते हैं। ये कई तरह के हो सकते हैं, कुछ चपटे होते हैं, कुछ गोल होते हैं, कुछ छोटे होते हैं, कुछ बड़े होते हैं, कुछ मांस में पाए जाते हैं, कुछ दिमाग में भी पाए जाते हैं, कुछ हार्ट में पाए जाते हैं, यहाँ तक आँखों में भी कृमि पाए जाते हैं। जिसको आप अगर कोई पशु ऐसा है कि उसके आँख में भी रेंगता हुआ देख सकते हैं, तो ये इनका नियंत्रण ही बचाव है, क्योंकि इसके अंडे जो है पशु आहार के साथ या घास के साथ हमेशा दिन प्रतिदिन पशु के पेट में पहुँचते हैं। अगर आप इन्हें नहीं करेंगे नियंत्रण तो ये इतनी ज़्यादा संख्या में बढ़ जाते हैं कि पशु को जो आप आहार देते हैं, पचा हुआ जो पदार्थ रहता है वो तो खाते ही खाते हैं, साथ में विभिन्न अंगों में बहुत सारा क्षति पहुंचाते हैं। जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, जो चपटा वाला बड़ा वाला है, ये जाकर के लीवर को पूरा खत्म कर देता है। लीवर खत्म हो गया तो पशु का पाचन और सब कुछ खत्म, उत्पादन भी खत्म। तो और ये जो बड़े बड़े एस्कैरिस, जो ऐसे ऐसे बड़े बड़े धागे नुमा होते हैं, वो आंतों में इतना उलझ जाते हैं कि पशु चारा नहीं खा पाता है, पेट उसका फूल जाता है। और कैसे पहचान करें कि आपका पशु कृमि से प्रभावित है? तो सबसे पहला, जैसे हमने पहले एक बार चर्चा किया था कि यदि हम पशु के आँख को देखेंगे तो आँख में जो कीचड़ होता है, जो ढीठ होता है, वो बार बार पशुओं को आने लगता है। तो ये सबसे महत्वपूर्ण एक लक्षण है कि कृमि आपके पशुओं के पेट में है, उसको पशु के आँख में कीचड़ होगा, पशु का जो गोबर होगा उससे भी देखें तो कभी-कभी तो पूरा कृमि भी गोबर के साथ निकलता है या टुकड़े में निकलता है। कुछ कृमि जैसे चावल के दाने होते हैं उस तरह के रूप में होते हैं, आप उन्हें देखेंगे जो कि मनुष्यों में भी संक्रमण कर सकते हैं और बहुत ही घातक बीमारी आपके लीवर में और दिमाग में भी सिस्ट का फॉर्मेशन, यानी सिस्ट मतलब एक गुब्बारे जैसी संरचना बना देते हैं जिसकी वजह से बहुत ही ज्यादा क्षति होती है। तो इसका क्या नियंत्रण करेंगे आप समय समय पे, या तो आगे हम बढ़ते हैं। एक एम्फीस्टोम नाम का जो परजीवी होता है वो एबोमेजम यानी छोटा पेट, जो असली पेट होता है उसमें पाया जाता है और वो उसमें छेद बना देता है जिससे पशु बहुत ही ज्यादा वो नुकसान होता है और बहुत ही ज्यादा तो ये बहुत कृमि है। अब ये कोई वर्म लोड अगर हो गया, कृमि ज्यादा हो गया तो पशु के उत्पादन में, पशु के प्रजनन में, पशु के परफॉर्मेंस में सब तरह का दिक्कत होता है। तो इस तरह से कृमि का नियंत्रण जरूरी होता है। अभी देखिए कृमि के रोकथाम और उसके लिए कैसे करें, 10 से 14 दिन की उम्र में प्रथम खुराक दें, 6 महीने तक हर माह दें और 6 महीने के बाद साल में 2 बार जरूर दें। ठीक है। टीकाकरण, अभी हमने चर्चा किया खुरपका और मुंहपका बीमारी जो है उसका टीकाकरण। इसके अलावा कौन-कौन से टीकाकरण पशुओं में जरूरी होते हैं, पशुपालक को कराना चाहिए। उसके मुंहपका, खुरपका या एफएमडी के बाद मुख्य बीमारी आती है गला घोटू। तो गला घोटू का भी टीका वर्ष में 2 बार लगता है। आप इसको मानसून के पहले, जाड़े के पहले लगा सकते हैं। ब्लैक क्वार्टर या लंगड़ा बुखार होता है, इसमें कौन से पशु ज्यादा प्रभावित होते हैं? जो ज्यादा दूध दूध देने वाले क्रॉस ब्रेड नस्ल के पशु होते हैं उसमें ये ज्यादा पाया जाता है। उस वजह से इसको भी वर्ष में 2 बार लगाना चाहिए। एक बहुत ही महत्वपूर्ण बीमारी होती है जिसे ब्रूसेलोसिस या संक्रामक गर्भपात कहते हैं। ये बीमारी विशेष तौर पे जो पूरी गाय है, चाहे भैंस है, इवन आदमियों को भी प्रभावित करती है। इसमें टीकाकरण कब लगाना चाहिए और किन पशुओं को लगाना चाहिए, उस पर ध्यान देने की बात है। ये टीकाकरण केवल चार से आठ माह की जो बछड़ियाँ या कटड़ियाँ हों, उनको लगता है, जीवन में एक बार लगता है तो ये टीकाकरण भी आप लगा सकते हैं और संक्रामक गर्भपात से आपके पशुओं को बचा सकते हैं। इसी तरह जीवन भर में एक बार लगने वाली जो बीमारी का एक और टीका है, जिसे थाइलोरिसिस का कहते हैं, थाइलेरियोसिस कहते हैं, वो कब लगता है? तीन माह से बड़े जो है जीवन में एक बार। इसमें केवल बछड़े या कटड़े की नहीं है, थाइलेरियोसिस सभी में लगेगा, मेल फीमेल सभी में लगेगा। ज़्यादातर किसमें होता है? जो संकर नस्ल की गायें होती हैं उसमें ये बीमारी पाई जाती है। इससे क्या लक्षण होते हैं? इसमें जो गले के किनारे गांठें बन जाती हैं, पशु एकदम कमज़ोर हो जाता है और दूध का उत्पादन बहुत कम हो जाता है, कभी-कभी बहुत ज़्यादा बुखार भी रहता है। तो इस पशु पशुओं में थाइलेरियोसिस का टीका भी अवश्य लगाएँ, केवल जीवन में, पशु के जीवन में एक बार लगता है। दूसरा एंथ्रॉक्स, एंथ्राक्स का टीका भी लगाया जाता है, चार माह से बड़े सारे पशुओं को लगते हैं और एक बार लगते हैं। और जिस क्षेत्र में एंथ्रॉक्स फैलता है या गिल्टी रोग फैलता है, केवल उस क्षेत्र में इसको लगाने की ज़रूरत है। आईबीआर, आईबीआर एक बीमारी ऐसी होती है जिसमें पशु ज़्यादातर जो मादा पशु रहते हैं वो लेट जब उसका छठवां सतवां महीना रहता है तो वो उसमें गर्भपात हो जाता है। तो इसके भी टीका उपलब्ध है, इसको वर्ष में दो बार लगाना चाहिए। जो भी क्रॉसब्रेड नस्ल की आपकी गाय है उसमें ये टीका ज़्यादा लगाना चाहिए। अब रेबीज नाम की बीमारी है, रेबीज नाम की बीमारी का भी एंटी रेबीज जो वायरस है, एंटी रेबीज सॉरी जो टीका है उसे भी लगाया जा सकता है। दो तरह से इसे लगाया जा सकता है, एक तो आप कुत्ता काटने के पहले या फिर कुत्ते काटने के पहले। ये इसमें थोड़ा गलत है क्योंकि ये एक दूसरे से अगर कोई और भी पशु संक्रमित है रेबीज से वो भी काटता है तो भी फैलता है, तो वो दूसरे को बीमारी हो सकती है। और काटने के बाद या रेबीज अगर एक्सपोजर हो रहा है उस वायरस से तो कभी लगाया जा सकता है, सातवें दिन, चौदहवें दिन, अट्ठाईसवें दिन और नब्बेवें दिन तक इसका प्रथम खुरप के बाद सारे डोजेस दें। ठीक है, अब टीकाकरण के दौरान ध्यान देने योग्य क्या महत्वपूर्ण बातें हैं?
अगर कोई बीमार पशु है तो क्या उसे टीका लगाना चाहिए? नहीं लगाना चाहिए। स्वस्थ पशु को टीका लगाना चाहिए। टीके को कैसे संरक्षित करके ले जाना चाहिए? उसको ठंडे में ले जाना चाहिए। जिस टीके का जितना तापमान हो, जैसे आप बहुत सारे टीका होता है जो आठ डिग्री से लेकर के आठ डिग्री पर रखे जा सकते हैं, यानी कि आप फ्रिज में रख सकते हैं, जो कि चिल टेम्परेचर होता है। कुछ टीका ऐसा होता है जो कि लिक्विड नाइट्रोजन में रखा जाता है, तो वो टीके अलग होते हैं, जैसे उसमें थायरोसिस का टीका आता है। टीका लगाने से के टाइम पे कृमिनाशक दवा नहीं देनी चाहिए। कृमिनाशक दवा कम देनी चाहिए, कम से कम दो तीन हफ़्ते पहले देनी चाहिए, फिर टीका लगाना चाहिए। इससे अच्छा उसमें प्रतिरोधक क्षमता उत्पन्न होता है। अगर बीमारी फैलने वाली है मान लीजिए, तो टीकाकरण कब करना चाहिए? जब बीमारी फैलने वाली हो तब नहीं करना चाहिए, उसके एक महीना कम से कम पहले। इसी नाते अभी एफएमडी के जो संदर्भ में हमने बताया है कि उसका समय निर्धारित है, जब ठंड के शुरुआत के पहले या गर्मी के शुरुआत के एक आध महीने पहले उसको कार्यक्रम लगाना चाहिए। कुछ कुछ पशुपालक जब एकदम गर्मी पड़ने लगती है तब लगवाते हैं, तो भी टीकाकरण या तो फेल भी हो सकता है, वो कामयाब नहीं रह सकता है। ठीक है, अब टीकाकरण लगाने के बावजूद कभी-कभी वो टीकाकरण प्रभावी नहीं रहता। उसके क्या कारण होते हैं? जो टेम्परेचर हम रखना चाहिए उसमें क्या जो एंटीजन होते हैं, जो पार्टिकल्स होते हैं, जो हमें इम्यूनिटी देते हैं, अगर वो उसमें कोई बनावट में चेंज आ गई, वो डीनेचर्ड हो गए प्रोटीन या किसी तरह का, तो वो हमें प्रतिरोधक क्षमता नहीं उत्पन्न करते। अब दूसरा नंबर, अगर पशु कमजोर है, अब पोषण उसका सही नहीं है, उसको टीकाकरण हम कर देंगे तो उसके अंदर भी प्रतिरोधक क्षमता नहीं होगी। अगर हम हमारे पास सौ पशु हैं, दो को लगा दिया तो क्या वो उसको प्रोटेक्शन मिलेगा? नहीं मिलेगा। उस दो को भी बीमारी हो सकता है। तो अगर आपके गाँव में हज़ार पशु या दो हज़ार पशु है या देश में सारे पशु सबको सुरक्षित करना है तो ज़्यादा से ज़्यादा पशुओं को टीका लगाना चाहिए। जैसे किसान भाई कब करते हैं, जब कोई टीका लगाने वाला आता है गाँव में तो पूछता है, डॉक्टर साहब पूछते हैं कि भाई किन किन पशुओं को हम टीका लगाएँ, तो पशुपालक सोचता है ये तो छोटे हैं, ये बड़े हैं, ये गाभण है, ये ब्याह गई है, उसमें से एक जो अनप्रोडक्टिव है उसी को लगा दो दस पशुओं में। तो क्या ऐसा करना चाहिए? नहीं। देखना चाहिए जो पशु स्वस्थ हैं बहुत सारी गाइडलाइन है, दिशा निर्देश है, हर टीकाकरण करने वाले को वो बताया जाता है। जो टीकाकरण करने वाला कर्मी करता है, कहता है, उस हिसाब से सारे पशुओं को, ज़्यादा से ज़्यादा पशुओं को जो बीमार हो, जो आयु में छोटे हो, केवल उन्हीं को छोड़ना चाहिए। जैसे बहुत सारे पशु गाभन रहते हैं तो एफएमडी का टीकाकरण होता है तो पशुपालक कहते हैं, नहीं साहब, गाभन है पशु, नहीं लगवाएँगे। नहीं, पशु को तब भी हम टीका लगा सकते हैं और वो सुरक्षित है। अगर पशु केवल हमको ध्यान रखना है, जब हम पशु को टीकाकरण के लिए बांधते हैं, उस समय रिस्ट्रेनिंग जिसे कहते हैं, उस समय कोई उसको दिक्कत ना हो। बाकी टीका में कोई ऐसी चीज़ नहीं होती है जिससे कोई गर्भपात या इस तरह की कोई संभावना बनती हो। अब एक बहुत ही महत्वपूर्ण बीमारी है थनैला, इसके बारे में थोड़ा चर्चा करेंगे। जैसा थनैला क्यों महत्वपूर्ण है? क्यों? क्योंकि एक ये लक्षण है, लक्षण यानी कि ये थन में अगर बहुत तरह का कोई भी संक्रमण हो गया तो थनैला हो जाएगा। कोई थन में दिक्कत आ गई तो थनैला हो गया। अगर आपके पास दुधारू पशु है और उसकी दूध की उत्पादन क्षमता दिन प्रतिदिन कम होती जाए या खत्म हो जाए तो दूध दूध के काम वो पशु हमारे काम के लायक रहेगा, आर्थिक दृष्टि से वो किसी काम के लायक नहीं रहेगा। अगर चार उसमें थन होते हैं तो एक उसका अंश, एक क्वार्टर प्रभावित हो जाए तो तो थनैला रोग बहुत ही आर्थिक दृष्टि से प्रभावित करने वाला ये रोग है। आप देख रहे होंगे कि ये कई तरह से होता है। पहला कि कारण क्या होता है, थन के अंदर जब कोई भी बैक्टीरिया, वायरस, फंगस, माइकोप्लाज्मा, जितने भी आपके सूक्ष्म जीव हैं उनका नाम ले दीजिए, सब इसमें उपस्थित हो सकते हैं। आप फंगस से भी हो सकता है, बैक्टीरिया से भी हो सकता है, माइकोप्लाज्मा से भी हो सकता है, और कई तरह तरह के नए जीव उसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसमें पनप सकते हैं। क्यों? क्योंकि जो दूध होता है ये हम क्या कहते हैं, एक संपूर्ण आहार होता है। संपूर्ण आहार होता है तो सबके लिए होता है, चाहे इंसान हो और चाहे माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो। तो ये कल्चर मीडियम का एक काम करता है। तो बचाव कैसे करना चाहिए, थनैले से बचाव कैसे करना चाहिए? पहले नंबर की चीज, जब कभी भी हम मिल्किंग करते हैं तो उस समय सबसे अगर कोई दूध निकालते वक्त उसमें ही संक्रमण जाने के ज्यादातर खतरे होते हैं। तो दूध निकालने का जो जगह होता है वो साफ होना चाहिए। दूसरे नंबर की चीज, दूध निकालने वाले के हाथ भी साफ होने चाहिए। दूध निकालने के बाद पशु को बैठने नहीं देना चाहिए। क्यों? क्योंकि बैठते वक्त जो है थन की ऐसी संरचना होती है कि वो जमीन के संपर्क में आ जाता है और उसमें जो इसके छिद्र होते हैं थन के ऊपर, वो छिद्र खुले होते हैं और तरह तरह के जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म सूक्ष्म जीव उसमें प्रवेश कर सकते हैं, तो थनैला रोग उसको प्रभावित हो सकता है। और इसमें कई स्तर की इसकी कमी हो सकती है। थनैला रोग हुआ तो थन कई तरह से प्रभावित हो सकता है, थोड़ा हुआ, कम हुआ, ज्यादा हुआ, बहुत ज्यादा हुआ। तो अभी प्रकार में है, देखिए बहुत सारे हैं, जैसे इसमें लिखा गया गुप्त रूप और स्थिर रूप, रूप, और ये इसको क्या कहेंगे, एक्यूट, सब एक्यूट, पर एक्यूट, ये सारी चीजें हैं जिसमें बहुत सारे। <clears throat> अब थनैले की रोकथाम कैसे करें, जैसे हमने पहले बताया कि पहला नंबर हाइजीन यानी कि साफ सफाई, दोहन से पहले, दोहन के बाद थन की सफाई। और जानते हैं शरीर के अंदर जब कुछ हार्मोन्स निकलते हैं पशुओं के, तभी वो दूध निकल सकता है, वो कुछ ही समय के लिए प्रभावी रहता है, उसका समय पांच से सात मिनट या दस मिनट अधिकतम रहता है। उस दौरान सारा जो, अगर कोई ज्यादा दूध देने वाला पशु है जिसके थन में बीस लीटर बाईस लीटर ऐसे दूध बनता है, तो वो सारा का सारा दूध निकलना चाहिए, ठीक है। दूध थन के अंदर बचा रहेगा तो थनैला हो सकता है। कंप्लीट मिल्किंग होना चाहिए। दोहन के बाद पशु को बैठने ना दे, हमने बताया कि छिद्र खुले होते हैं। दोहन के बाद कुछ ऐसे पदार्थ यूज कर सकते हैं जो कि एक कीटाणुनाशक जैसे होते हैं, डिप आते हैं, ऑलरेडी आप उसको ले सकते हैं। उसके लिए एक अलग तरीके का बर्तन होता है जो दूध के निकालने के बाद का डिप या दूध के निकालने के पहले का डिप, दोनों ही इस्तेमाल कर सकते हैं, तो उससे भी बचाओ। बीम अगर मान लीजिए किसी पशु को थनैला हो गया तो उस थनैला वाले पशु का दूध कब निकालना चाहिए? सबसे पहले निकालना चाहिए? नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए। और अगर एक पशु को के थन में जो क्वार्टर होते हैं, जो चार उसके अलग-अलग टीट्स होते हैं, वो कोई एक प्रभावित है तो उसमें कौन सा निकालना चाहिए? जो स्वस्थ हैं उनको पहले निकालना चाहिए, और आखिर में जो अस्वस्थ है जिसमें थनैला हो गया उसे छूना चाहिए। क्यों? अगर आप अपने हाथ से पहले अस्वस्थ को या थनैला वाले को छू करके आगे बढ़ेंगे तो ये रोग, ये बैक्टीरिया, ये वायरस, ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म स्वस्थ जो रहेंगे थन उसमें भी प्रभावित कर सकते हैं।
तो बहुत सारे मिनरल मिक्सचर में जैसे अभी हमने बात किया कि कैल्शियम, फास्फोरस, ये सारे तत्व भी उसकी थन की स्वस्थ रहने के लिए ज़रूरी होते हैं। तो मिनरल मिक्सचर के उपयोग से थनैला रोग में कमी आती है, ये देखा गया है। तो मिनरल मिक्सचर का सेवन भी आप अपने पशुओं के लिए ज़रूर करिए। एक बहुत ही महत्वपूर्ण बीमारी है और बहुत हो सकता है बहुत कम पशुपालकों को मालूम हो, इस नाते इसकी चर्चा बहुत ही ज़रूरी है। इसका टीकाकरण के लिए भी मैंने बताया। एक संक्रामक गर्भ पशु गर्भपात, ये ब्रुसेलोसिस नाम की बीमारी है जो कि पशुओं में, सारे पशुओं में हो सकती है, चाहे वो नर हो, चाहे वो मतलब चाहे आपका सांड हो, चाहे वो गाय हो, ये सब में होता है। लेकिन हम लक्षण किसमें देखते हैं? जो पशु गर्भित रहता है, इसमें क्या होता है? इसमें गर्भपात हो जाता है। और गर्भपात क्यों होता है? क्योंकि उसके अंदर ये जो बैक्टीरिया है, जब ये उत्पन्न होता है तो गर्भाशय के अंदर जो सड़ान होने लगती है, वो फिटस जो, वो बच्चा जो रहता है वो उसी, उसके अंदर मर जाता है और सड़ने लगता है। और वहीं पे बहुत ही ज़्यादा संख्या में ये ब्रुसेलोसिस नाम का जो बैक्टीरिया है वो पनपने लगता है। ये बीमारी ज़्यादातर किन पशुओं में पाई जाती है? ज़्यादातर जो बड़े-बड़े डेयरी फार्म्स हैं उनका पूरा का पूरा फार्म्स प्रभावित हो जाता है। ऐसे पशु दूसरे पशुओं को भी ये बीमारी फैलाते तो हैं ही, साथ में जो किसान उनकी देखभाल करते हैं उनमें भी ये बीमारी हो सकती है और उन्हें भी प्रभावित कर सकते हैं। तो ऐसे पशुओं की जांच कैसे करें? अगर कोई किसी डेयरी फार्म में या कोई भी पशु बार-बार गर्भपात हो रहा है, जो कि छठवें सातवें महीने में हो रहा है, तो ऐसे पशुओं को हम मान सकते हैं कि इसमें संक्रामक गर्भपात नाम की बीमारी होने की संभावना ज़्यादा है। ऐसे पशुओं को हम अपने पास खरीद करके न लाएँ। अगर पहले से है तो ऐसे पशुओं का जांच कराएँ और उचित निस्तारण करें। क्यों? क्योंकि ये बीमारी एक दूसरे पशुओं से भी फैलती है और इंसानों में भी हो सकती है। जांच कैसे कर सकते हैं? इसका जांच दूध से भी किया जा सकता है या इसका सीरम निकाल करके भी लेबोरेटरी में, प्रयोगशाला में भेज करके जांच किया जा सकता है कि ब्रुसेलोसिस नाम की बीमारी है कि नहीं। अगर किसी पशु में है तो उसको तो आप अपने पशु जो बाड़े में है अप, अपने डेयरी फार्म में बिल्कुल मत रखिए, क्योंकि ये पशु दूसरे पशुओं को भी फैल सकता है, इंसानों को फैल सकता है। या अगर एक आध पशु आपके पास है ऐसा निकल के आया टेस्ट में, तो बचाव के लिए टीकाकरण कर सकते हैं। जो भी छोटे कटड़े कटड़ी कटड़ियां या बछड़ियां हो सारी, ये खाली मादा पशुओं में तीन चार महीने के ऊपर जो रहती है उनमें लगाया जाता है टीकाकरण। तो केवल कटड़ी या बछड़ी को लगा। देखिए अभी रोकथाम के लिए भी हमने चर्चा कर दिया, अभी इसके लिए टीकाकरण कराएं। तो इस तरह से आप आप अपने बाड़े को डिसइंफेक्टेंट भी कर सकते हैं, यानी कि सोडियम हाइपो हाइपोक्साइड या सोडियम हाइपोक्लोराइड के ब्लीचिंग पाउडर से छिड़काव से इसको आपका शेड को रोगमुक्त किया जा सकता है। अगर ये मनुष्य में होता ब्रुसेलोसिस तो क्या लक्षण आते हैं? देखिए जैसे हमने चर्चा किया, बुखार हो सकता है, जोड़ों में दर्द हो सकता है, सर दर्द हो सकता है, ज्यादा पसीना आ सकता है और टेस्टिकल्स में सूजन आ सकती है, भूख कम लगना, वजन का कम लगना। जो हमारे एआई कर्मी हैं ऐसे ऐसे केसों को जो हैंडल करते हैं, जो देखते हैं, या आप देखिए नीचे वाला फोटो अगर देखेंगे तो कभी कभार ऐसा जब डिस्टोकिया या फिर ये क्या एबॉर्शन का केसेस जो मिलते हैं, उस समय में आप जो प्लेसेंटा यानी कि जेर जो निकालते हैं ऐसे टुकड़ों टुकड़ों में आती है, और अगर सड़ान की महक ज्यादा है तब आप गेस कर सकते हैं कि ऐसे पशुओं में ब्रुसेलोसिस नाम की बीमारी अवश्य हो सकती है। इस समय आप ऐसे पशुओं को से दूर रहें। अगर ऐसे पशुओं को कभी हैंडल करने का मौका होता है तो अपनी सुरक्षा का विशेष ध्यान दें, चश्मे लगाएं, ग्लव्स पहने और इसका जो भी स्राव निकलता है उसको जो डिसइंफेक्टेंट करें, अपने आप को डिसइंफेक्टेंट करें। धन्यवाद।
ठीक है, अभी अ, अगर कोई प्रश्न उत्तर, कोई प्रश्न पूछना है तो प्रश्न पूछ सकते हैं, तो उसका उत्तर अ, हमारे डॉक्टर साहब देंगे।
सर एफएमडी का टीका मार्केट में मिलता है क्या?
तौर पे बिल्कुल मिलता है, आपको एफएमडी का टीका उपलब्ध रहता है, बहुत सारी कंपनियां उपलब्ध कराती हैं, आईएल के भी रहते हैं, बहुत सारे कॉम्बिनेशंस में आते हैं, एच एस बी क्यू और एफएमडी के साथ आता है, ट्राइवैक नाम का आता है जो वर्ष में एक बार लगाया जाता है, बीक्यू के साथ आता है या एच एस के साथ भी कहीं कहीं लगाते हैं। तो जो भी वैक्सीन डिवीजन है, स्पेशली कुछ कंपनियां हैं बनाती हैं, उनका नाम हम नहीं ले सकते हैं एनडीडीबी के फोरम में, लेकिन हाँ मिलता है। आप जहाँ पशुओं की दवाइयां मिलती हैं, स्पेशली जहाँ पोल्ट्री की वैक्सीन मिलती है, वहां आप पता कर सकते हैं, मिलता है। और अगर आपके अंदर इतना जरूर आप लगाएं, ट्राइवैक अपना आईएल का एनडीडीबी जो एक संस्था है वो भी बनाती है, और हमने खुद बहुत सारे पशुओं को ट्राइवैक लगाया था और एक साल का प्रोटेक्शन होता है, जो भी पशुपालक है इसे भी यूज कर सकते हैं।
प्राइवेट कितना एमएल देना होगा सर?
देखिए, ये प्रिपरेशन पे ज़्यादातर डिपेंड करता है, ज़्यादातर दो एमएल रहता है और ऑयल बेस्ड होता है, कुछ इंट्रामस्कुलर्स के हैं, तो वो प्रिपरेशन एक बार ज़रूर पढ़ें कौन सा आप टीका ले रहे हैं। तो ज़्यादातर दो रहता है, दो एमएल रहता है, कहीं कहीं तीन भी रहता है, तो वो आपको बोतल पे लिखा हुआ रहेगा, जैसा उसका फार्मूलेशन रहे उस हिसाब से आप यूज़ कर सकते हैं। ज़्यादा बेहतर होगा ऑयल बेस्ड, ऑयल एडजुवेंट जो रहता है व्हाइट कलर का रहता है, उसको यूज़ करें आप। जो अभी अभी जैसे टीकाकरण का हुआ तो मैं अपनी तरफ़ से बता दूँ, ब्रुसेलोसिस नाम की जो बीमारी है इसका भी टीका उपलब्ध रहता है और पाँच पशुओं का और दस दस पशुओं का ऐसा करके आता है, जो दो वायल में आता है उसको डिसॉल्व करके लगाया जाता है। जहाँ पे जिस फार्मर के फार्म में ये ज़्यादा दिक्कतें हैं, छोटे जो बछड़ियाँ हैं या कटड़ियाँ हैं, चार महीने से ऊपर हैं, उन्हें लगाएँ। और एक और बीमारी है आईबीआर, जो कि वर्ष में दो बार टीका लगता है। आईबीआर के टीके भी हम लोग लगाते हैं, बहुत ही कामयाब है। इसको वर्ष में दो बार आईबीआर क्यों लगाना चाहिए? विशेष तौर पे जो पशु इसमें क्या करता है, अर्ली ट्राइमेस्टर यानी कि जो कम तीन से चार महीने पे गर्भपात होता है वो आईबीआर के द्वारा भी हो सकता है और एक दूसरे पशु को फैलता भी है। और आईबीआर कब ज़्यादा प्रभावी होता है? जब पशु तनाव में ज़्यादा होता है, डिवर्मिंग नहीं किए रहते हैं या फिर कमज़ोर रहता है। तो आईबीआर भी जो बड़े फार्म है उसमें जो भैंसों के फार्म है उसमें प्रभावित होते हैं।
टीडीएस का
सर मेरे पास एक बच्चिया है।
हाँ जी जी जी।
टीडीएस होता है उसका कोई वैक्सीन है क्या?
हाँ, एक बार आप पुनः थोड़ा करेंगे क्योंकि दो लोग पूछ रहे थे तो ये हाँ विजय जी पूछे, विजय जी।
हाँ टीडीएस जो हाँ टीडीएस जो बुखार होता है तीन दिन वाला बुखार उसका उसकी कोई वैक्सीन आई है सर क्या?
जी जी। नहीं, बोवाइन इफीमेरल फीवर जो है अभी उसकी कोई वैक्सीन नहीं होती, थ्री डेज सिकनेस अपने आप ठीक हो जाता है। और ऐसा कोई, क्योंकि आपको देखिए इस बार अब जब थ्री डेज सिकनेस है, तीन दिन का बुखार है, और वैक्सीन का जो कोर्स है वो अगर आप बीमारी कब किसको होगी वो भी नहीं पता है, उसमें क्या एफीमेरल फीवर उसको होता है जो पशु कमजोर होते हैं। तो आप डिवर्मिंग करेंगे, ठीक से न्यूट्रिशन देंगे तो शायद आपके पशुओं को ये बोवाइन इफीमेरल फीवर नहीं होगा। ठीक है, आप हाँ जी प्रेम जी, प्रेम जी बताएँ।
सर पूछ रहे थे कि अगर अपने फार्म में कौन कौन सा वैक्सीनेशन करना ज़रूरी है?
बिल्कुल, बहुत अच्छी चीज आपने पूछी। देख, आप अगर वैक्सीनेशन के पहले एक चीज और डिवर्मिंग के बारे में हमने बताया था, तो शुरू एक बार डिवर्मिंग से करें क्योंकि पूरा उसी से होता है।
ठीक है sir.
डिवर्मिंग करें एक हफ्ते, एक लगभग दो तीन हफ्ते पहले डिवर्मिंग कर दें, साल में दो या तीन बार तो करें ही करें। अगर आप तीन महीने पे करते हैं तो चार बार करना पड़ेगा। तो जो अच्छे किसान रहते हैं या हमारे खुद के फार्म है वो तीन महीने पे या साढ़े तीन चार महीने पे एक बार डिवर्मिंग करते ही हैं। उसके बाद पहला मुख्य है आपका एफएमडी, एचएस, बीक्यू। उसके अलावा थाइलेरियोसिस को मैं वरीयता दूंगा। अगर आपके यहाँ आईबीआर का भी प्रिविलेंस है तो आईबीआर भी कर सकते हैं, और अगर एचएफ या क्रॉसब्रीड नस्ल का है तो उसमें आप ये उसका ब्रुसेलोसिस का भी कर सकते हैं। तो ये एक तरह से मुख्य, सबसे मुख्य क्या हो गई आप एफएमडी, उसके बाद HS BQ हो गया।
Yes sir. Theileriosis.
हाँ, तो उसके बाद थाइलेरियोसिस का क्रॉसब्रीड नस्ल है तो जरूर करें। क्यों? क्योंकि गर्मी का दिन आते ही जैसे हाँ जी जी
H F है सर मेरे पास। मेरे फार्म में एच एफ है सर।
हाँ बिल्कुल। और ये वैक्सीन जो होता है लिक्विड नाइट्रोजन रखा जाता है, और इसका आप उसको बहुत सारे अभी जैसे पंजाब का है, हरियाणा में है, बहुत सारी जगहों में, इवन गुजरात में ये वैक्सीन जो डेयरी कोऑपरेटिव्स के माध्यम से लगाई जाती है। अभी हमारे यहाँ यूपी बिहार,
सर मैं बिहार से हूँ सर, मेरे पास नहीं अवेलेबल हो पाती है।
हाँ ये ये बात आपकी है। मैंने एक बार कोशिश किया था, इसके पहले मैं बड़ौत में था तो वहां पे पशुपालकों को ये वैक्सीन नहीं उपलब्ध थी, लेकिन आपको आईएल के माध्यम से ही उपलब्ध हो जाएगी। आईएल में बनता है अपने, तो आईएल में थाइलेरियोसिस की है तो आप
आ, सर ये एफ एम डी को कैसे रखना होगा सर? इसको कोल्ड में रखना होगा ना?
इसका एफएमडी,
हाँ
एफएमडी आप जो आपकी फ्रिज होती है उसमें जो नीचे का होता है, बाहर का या दरवाजे के साइड या नीचे के साइड जहाँ सब्जी वब्जी रखते हैं उसी टेम्परेचर पे रखना चाहिए।
हाँ हाँ।
तो एफएमडी, तो आपका फ्रिज अगर एक या दो या तीन पे चल रहा है तो ठीक है आप रखिए, लेकिन फ्रीजर में ना रखिए, चिलर ट्रे में मत रखिए, ठीक?
अच्छा ठीक है। हाँ ये बुलोसिस का कैसे रखना होगा?
या बर्फ के साथ आप ब्रुसेलोसिस का ये भी ये भी दो फॉर्म में आता है, एक पाउडर रहता है, एक डाइल्यूएंट रहता है। इसको आप फ्रिज में उसी जगह रखें जहां आपका एफएमडी रहता है। और इससे सावधानी बरतनी ये जरूरी है क्योंकि ये वायरस लाइव होता है।
यस।
जो ब्रुसेलोसिस का टीका होता है इसमें लाइव एटेन्यूएटेड जो है बैक्टीरिया होता है एस नाइनटीन स्ट्रेन का। तो आपको ग्लव्स पहनने हैं, चश्मे पहनने हैं, बढ़िया से प्रिकॉशन लेना है, और जितना पांच डोज की अगर वायल है तो पांच एनिमल आइडेंटिफाई करके एक जगह पे रखने हैं। डाइल्यूट करते ही आपको सारे को वैक्सीन लगानी है। उसके बाद उस जो वायल है, जो भी सारे एसेसरीज हैं, आपको गड्ढा खोद करके उसको बरी करना है, यानी कि दफ, उसको दबा देना है। क्यों? क्योंकि वो सारी चीज़ें इंसानों में बीमारी फैला सकती है या कोई दिक्कत हो सकती है।
यस
दूसरे एक महत्वपूर्ण चीज़ हम और बताना चाहते हैं, जब कभी भी ब्रुसेलोसिस का आप टीकाकरण करें, कभी भी एक दिन का डाइल्यूट किया हुआ टीका दूसरे दिन ना यूज़ करें या विद इन आप कुछ मिनट के अंदर समाप्त करें, पाँच या दस का, अभी तो पाँच का आना शुरू हुआ, पहले बीस डोज के आते थे। क्यों? क्योंकि इसमें जो रिएक्शन होता है, जो डाइल्यूएंट और इसका वायरस, अरे सॉरी बैक्टीरिया जो रहता है, वो अगर आपने रख दिया, फ्रिज में भी रखा, फिर अगले दिन लगाया, तो पशुओं में देखा गया है कि नुकसान हो सकता है, पशु की मृत्यु भी हो सकती है। लेकिन अगर सही टाइम पे करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। बहुत सारे लोग क्या कहते हैं, जैसे हमारा एफएमडी का है, तो एफएमडी थोड़ा लगाया, रख दिया, वो अगले दिन लगाया, कभी लगाया, कोई इशू नहीं है। लेकिन इसमें क्या करना है, आपको पहले ही पहचान लेना है कि हमें इन पाँच पशुओं को लगाना है, उसे लगाइए, कंप्लीट कीजिए, पैक कीजिए, डिस्पोज कीजिए, ठीक है। और कोई जानकारी?
सर एक चीज़ और पूछना था कि मेरी एक बच्ची है सर आठ महीने की।
हाँ बिल्कुल।
और वो थोड़ी मतलब कहीं पे भी बांधने पे मिट्टी खाने लगती है डिवॉर्मिंग भी करती है।
देखिए सबसे बड़ी चीज है कि ये ये सारी चीजें मैं बस शॉर्ट में वो पाइका जो हमने दिखाया था, फास्फोरस डिफिशियंसी और ये सारी, आप इसका कई सारा कई सारी चीजें कर सकते हैं।
Yes.
इसमें बेसिकली आपको पहले डिवर्मिंग कर दिया, अभी उसको जितनी फास्फोरस की जरूरत है उतनी नहीं मिल पा रही है, ये मुख्य कारण है।
yes sir
तो फास्फोरस कैसे पूरा कर सकते हैं आप? आहार का प्रबंधन कर सकते हैं, मिनरल मिक्सचर दे सकते हैं। उसके साथ साथ आप अगर प्रैक्टिस करते होंगे तो जानते होंगे इंजेक्टेबल्स हैं, प्रिपरेशंस फ़ीड में मिलाने वाले, सोडाफॉस जैसे केमिकल्स हैं, तो वो सारी चीजें आप कुछ भी ट्राई कीजिए, लेकिन शुरुआत अगर मिनरल मिक्सचर से करेंगे तो अच्छा है।
yes sir yes sir
आप इंजेक्टेबल, उसकी गंभीरता को देखते हुए आप इंजेक्टेबल भी दे सकते हैं। एसिड फास्फोरस है, इन ऑर्गेनिक मतलब ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक बहुत सारे फास्फोरस के रूप होते हैं, आप दे सकते हैं। तो तो फास्फोरस से संबंधित है, उसे आप दें।
yes sir yes sir
आप उसी हिसाब से मिनरल मिक्सचर जो भी फ़ीड है, जैसे आप ब्रेन है, ब्रेन मतलब आपका ये क्या कहते हैं, ओ क्या आपका चोकर है, चोकर भी आप दे सकते हैं।
yes.
तो ये सारी चीजों में आपको फास्फोरस अच्छी मात्रा में उपलब्ध होता है।
और सर एक और प्रॉब्लम है सर हम लोग के तरफ़ कि गाय हीट में नहीं आती है सही समय पे।
बिल्कुल बिल्कुल, ये सारी चीजें रूटीनली हमारे पास आते रहते हैं। देखिए, हीट में ना आना एक लक्षण है। लक्षण बहुत सारी चीजों से ये प्रभावित हो सकता है।
यस सर
पहला चीज, हीट में ना आना मतलब पोषक तत्वों की कमी से लेकर के, पोषक तत्वों की कमी से लेकर के उसमें हार्मोनल कमी तक हो सकती है। लेकिन बहुत सारी चीजें जब एक चीज को प्रभावित करती हैं तो हम शुरू करते हैं जो सबसे इजी हो। पहले नंबर क्या करना चाहिए, जो पशु मान लीजिए अगर इसे कहते हैं बांझपन की समस्या, हीट में न आना, तो पहला काम करना चाहिए डिवर्मिंग, दूसरा मिनरल मिक्सचर, तीसरे नंबर की चीज अगर कुछ इंजेक्टेबल मल्टीविटामिन फास्फोरस ये। अब उसके बाद पशु आहार प्रबंधन तो भी साथ में चलना चाहिए। जो हीफर है उसके लिए अलग प्रोटीन का रेशन होता है, तो डाइट के साथ साथ ये देना पड़ता है। इसके अलावा बहुत सारे ट्रेस मिनरल, आप मिनरल मिक्सचर देंगे तो बहुत सारे ट्रेस मिनरल्स जो उसकी साइकिल के लिए जरूरी होते हैं, हार्मोन उत्पादन के जरूरी होते हैं, वो मिल जाते हैं। उसकी गोलियाँ भी आती हैं, बहुत सारे प्रिपरेशन हैं, तो ये करके देखें।
yes.
और हर केस के लिए एक अलग होता है, लेकिन 90% जो केस होता है उसमें डिवर्मिंग, मिनरल मिक्सचर, आहार का प्रबंधन काम करता है। तो पहले आप इतना कर लें।
yes.
इसके अलावा आयुर्वेदिक प्रिपरेशन में हमारे ई गोपाला ऐप में जो प्रिपरेशन है बांझपन के लिए वो भी बहुत अच्छा है, वो भी देंगे तो बहुत अच्छा काम करेगा, उसे जरूर ट्राई करें।
ठीक है
और आयुर्वेद, आप आयुर्वेदिक ये सारा एक एक स्टेप करना होता है। शुरू में आप करेंगे डिवर्मिंग करेंगे, वर्म लोड ज्यादा होगा तभी बांझपन होगा, मिनरल मिक्सचर देंगे।
यस सर
ये एक करते करते अगर आप दो महीने तक ऑब्जर्वेशन में रखते हैं तो बांझपन की शिकायत को 90% तक आप नियंत्रित कर सकते हैं। कुछ पशुओं में तब भी नहीं सही होता है तो उसको स्पेशल डॉक्टर की सलाह पे या अनुभवी जो भी है उनसे सलाह लेनी पड़ सकती है। ठीक,
यस सर एक बात और पूछनी थी। और गाय जब बच्चा दे देती है तो उसके कितने दिन बाद उसको मतलब अगला बार सीमेंट डलवाना चाहिए?
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ हाँ, बहुत ही अच्छा सवाल है और ये बहुत हमारे कॉल सेंटर में भी आते रहते हैं सवाल। तो देखिए, हमें थोड़ा सोचना चाहिए कि दुधारू पशु में हम कितने दिन तक दूध लेना चाहिए, ये भी जरूरी है।
Yes sir yes sir yes sir.
मान लीजिए वर्ष में 365 दिन होते हैं तो कम से कम हमको 305 दिन तक दूध का उत्पादन लेना चाहिए, तभी हम कोई फ्रूटफुल या लाभदायी बिजनेस करेंगे या लाभदायी हम किसान के लिए रहेगी। तो बाकी कितना बचा, 60 से 65 दिन। तो एक पशु को 60 से 65 दिन तक आराम देना चाहिए। तो ये आराम किधर हो गया, ब्याने के बाद गर्भाशय को आराम मिलेगा दो महीने का। फिर हम उसको स्तन को या थन को आराम देंगे, दो महीने का ड्राई करेंगे उसको। किसी पशु को लगातार दूध लेना भी सही नहीं है, उसको थन के विकास के लिए, स्वास्थ्य के लिए तो दो महीना, ये दो महीना याद रखिए बस, विक्ट्री साइन, हाँ दो महीना विक्ट्री साइन, ठीक है।
रेस्ट देना तो ज़रूरी है Okay okay.
और
बहुत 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 अच्छा लगा प्रेम सागर जी, मिश्रा जी, आपने काफी अच्छा इंटरेक्ट किया। तो।
तो इसी के साथ मैं दोबारा आप सबका भी धन्यवाद देना चाहता हूँ जुड़ने के लिए और डॉक्टर उमेश उमेश त्रिपाठी का धन्यवाद विशेष तौर पर देना चाहता हूँ, जिन्होंने इसको बहुत ही बढ़िया तरीके से संबोधित किया। और आप लोग हमसे जुड़े रहिए और आप लोगों को इसी तरह से जो नॉलेज है वो मिलती रहेगी। तो बहुत बहुत धन्यवाद।